Good evening all of you, welcome back to another video of Easy Learning. जी आ, पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे चैनल को और बेल आइकन को हिट कर दे, क्योंकि अब हम इसके साथ पूरी सीरीज़ करेंगे सोशल के सैम्पल पेपर्स की, जिसमें हम सोशल के सारे सैम्पल पेपर्स को एक एक करके सॉल्व करेंगे और उनके कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। ठीक है, तो चलिए बच्चों अब हम शुरू करते हैं अपनी सीरीज़ को, जहाँ पे आज हम पहला sample paper लगाएंगे सोशल का। चलिए आप लोग साथ के साथ देखते रहिएगा और समझते रहिएगा, मैं आप कॉन्सेप्ट भी समझाता जाऊंगा साथ में। फर्स्ट क्वेश्चन है, when was Napoleon defeated? Napoleon defeat कब हुआ था? तो फ्रेंच रेवोल्यूशन की बात है बच्चों, जब फ्रांस में 1804 में नेपोलियन यहाँ का फिर से डिक्टेटर बना। डिक्टेटर बनने के बाद उसने यहाँ पे सिविल कोड शुरू किया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बनेगा आपके बोर्ड्स के लिए। और 1815 में कंजर्वेटिव रिजाइम फिर से आया, क्योंकि उन्होंने मिलकर क्या करा, कंजर्वेटिव्स ने वापस नेपोलियन बोनापार्ट को हरा दिया 1815 में। तो इस अकॉर्डिंग ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। The most serious source of nationalist tension in Europe after 1871 was an area called. बेटा एक ये वाला जो टॉपिक है, यहाँ से आपको क्वेश्चंस बहुत सारे देखने को मिल सकते हैं। इवन आपने अगर कोई sample paper सॉल्व किया होगा तो भी आपने देखा होगा, इस पार्ट से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये वो रीजन था, बाल्कन्स कहलाता है। इस रीजन में बहुत कॉन्फ्लिक्ट था, क्योंकि यहाँ ऑटोमन एम्पायर था वो खत्म हुआ था, जिसकी वजह से यहाँ के रीजन खुद इंडिपेंडेंट होना चाह रहे थे, और कई यूरोपियन पावर्स थी जो चाहती थी कि इस रीजन पे वो अपना अधिकार जमा सके। तो ये रीजन था बच्चों बाल्कन्स रीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, third question, a political philosophy that stress the importance of tradition, established institutions and customs and prefer gradual development to quick change is called. ठीक है, देखो अब जब यूरोपियन में, यूरोप में, फ्रांस में नेपोलियन बोनापार्ट को हरा दिया गया, तो कंजर्वेटिव को एक बात समझ में आ गई। कंजर्वेटिव को समझ में आया कि हमने दोबारा सत्ता तो पा ली, लेकिन दोबारा से वैसा रिजाइम आ जाए, वैसे दोबारा ओल्ड ट्रेडिशन लागू हो जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो चेंजेस तो आने चाहिए, लेकिन हल्के हल्के कर कर आने चाहिए। कंजर्वेटिव लोगों की सोच थी, इसलिए कंजर्वेटिज्म आंसर होगा। तो एनसीईआरटी के जो ऐसे स्टेटमेंट जो आपको लगता था कि एक नंबर की वेटेज नहीं रखते, एक नंबर की वेटेज से क्वेश्चन नहीं बन सकते, वो भी आपको बोर्ड्स में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, which French artist who prepared a series of four prints visualising his dream of a world. Utopian world की बात थी, यानी इतनी ज्यादा आइडियल कंडीशन जो कि पॉसिबल भी नहीं हो सकती, ऐसा, ऐसी चीज। तो ये जो पेंटिंग थी आपने चैप्टर के शुरू में ही पढ़ी देखी होगी, उस पेंटिंग का नाम था <clears throat> कुछ उस तरीके से था, यूरोप में दिखा रखा था, एक लॉर्ड लेडी थी, मतलब जो उनकी जस्टिस की लेडी थी वो है, उनके पीछे पूरी जनता है, है ना, इस तरीके से थी। और जिसने बनाई थी उनका नाम था फ्रेडरिक सोरियो। ठीक है, तो फ्रेडरिक सोरियो इसका करेक्ट आंसर होगा।
तो इस तरीके के क्वेश्चन जो इमेजेस से बनेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आपको बोर्ड्स के लिए, इसलिए उन क्वेश्चंस को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इमेजेस थोड़ा ध्यान से करते चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन हमारा what did Das walk, ठीक है, स्टैंड फॉर। ये दास वॉक क्या था? तो जब जर्मनी का यूनिफिकेशन होना था तो जर्मनी के यूनिफिकेशन में हमने एक चीज नोटिस करी थी बच्चों की जर्मनी के यूनिफिकेशन में आ, कहा गया था कल्चर की बात, आइडेंटिटी की बात, कि अगर आपको कॉमन कल्चर देखना है तो वो कॉमन लोगों में देखो, आपको मेन कल्चर उन्हीं में मिलेगा। तो डास वॉक वो टर्म थी जो कॉमन लोगों के लिए यूज की गई थी। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है इंडिविजुअल रिसोर्स का, कि इंडिविजुअल रिसोर्स इनमें से कौन सा है, तो ऑनरशिप के बेसिस पर आप लोगों ने रिसोर्सेज पढ़ा होगा कि ऑनरशिप के बेसिस पर रिसोर्सेज इंडिविजुअल हो सकते हैं, कम्युनिटी के हो सकते हैं, नेशनल या इंटरनेशनल हो सकते हैं। इस बेसिस पर अगर हम कुओं की बात करते हैं, देखो सोलर एनर्जी, सूरज की रोशनी सबकी है, कोई भी उसे रोक नहीं सकता। डैम्स, डैम से बनने वाली बिजली सबके लिए मिलेगी, डैम्स पे जो बन रहे हैं वो सबके हो सकते हैं। गैसेस सबकी हो सकती हैं, लेकिन कुआं मेरे घर में तो वो मेरा होगा, आपके घर में तो वो आपका होगा। कुआं पर मतलब हर एक के वेल्स पर हर एक की इंडिविजुअल ओनरशिप होती है। नेक्स्ट है resources are vital for any. Resource किस चीज़ के लिए ज़रूरी है? तो अगर हम चाहते हैं कि किसी भी तरीके की डेवलपमेंटल एक्टिविटी हो, हमारा डेवलपमेंट हो या देश का डेवलपमेंट हो, सबके लिए रिसोर्सेज बहुत ज़रूरी हैं। तो इसका आंसर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होगा। इंडिया का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया पूछा है नेक्स्ट क्वेश्चन में। इंडिया का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है बच्चों याद रखिएगा 3.28 square kilometre million square kilometre का, यानी thirty two lakh eighty thousand square kilometre में इंडिया हमारा फैला है, जो दुनिया का 2.4% लैंड मास कवर करता है लैंड सरफेस एरिया को। तो इस तरीके से बच्चों 3.28 इसका आंसर होगा। और इस तरीके से छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स के क्वेश्चंस भी बोर्ड में पूछे जा सकते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 9, dash are the subject subset of the stocks. तो, अ, इनमें से कौन सा स्टॉक का, जब आपने पढ़ा होगा डेवलपमेंट के बेसिस पर, अ, रिसोर्सेज को रीड करा होगा तो उसमें आपने जाना होगा कि रिसोर्सेज में पोटेंशियल, अ, या इसके स्टॉक, रिजर्व्स, है ना, इस तरीके से आपने डेवलप्ड ये रिसोर्सेज पढ़े होंगे क्लासिफिकेशन में। हम जानते हैं बेटा स्टॉक रिसोर्सेज में, अ, वो रिसोर्सेज जो फ्यूचर के लिए रख दिए गए, हमारे पास टेक्नोलॉजी है, हमें पता है कैसे क्या करना है, लेकिन हम अभी यूज नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि फ्यूचर जनरेशन के लिए उन्हें रिजर्व करके रख दिया गया है। तो ये स्टॉक का सबसेट होते हैं जिन्हें हम रिजर्व्स के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है when was Rio de Janeiro earth summit held. तो रियो डी जेनेरियो में अर्थ समिट कराई गई थी वर्ल्ड लेवल पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि डेवलपमेंट में क्या था, डेवलपमेंट एक ऐसा फ़ेज़ है जहाँ पर जितना देश का डेवलपमेंट होगा उतना ही इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन होगा। तो उस इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन को खत्म करने के लिए या उसे कंट्रोल करने के लिए एक अर्थ समिट हुई थी रियो डी जेनेरियो में 1992 में। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिफ्थ जून उसके बाद से। और आपने एजेंडा 21 भी पढ़ा होगा, एजेंडा 21 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार जिसने नहीं पढ़ा वो रिवाइज जरूर करना। बोर्ड में जाने से पहले आप कुछ टॉपिक्स हैं जिनको जरूर देख के जाना, जिसमें से एजेंडा 21 एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एजेंडा 21 हो गया या वो फिफ्थ जून हो गया एनवायरमेंट डे के रूप में, ये इंपॉर्टेंट चीजें थी यहाँ पर। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, when power is shared among different organs of the government. देखो गवर्नमेंट के ऑर्गन्स की बात करें तो हमारे यहाँ तीन ऑर्गन्स हैं, एक है हमारा जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, then legislative. ठीक है, तो एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेटिव की बात करते हैं। इन तीनों, ये तीनों बराबर है, मतलब सेम लेवल पर है तीनों, ये executive, judiciary, legislative. Legislative executive में इंटरफेयर नहीं करेगा, एग्जीक्यूटिव जुडिशरी में इंटरफेयर नहीं करेगा, जुडिशरी इन दोनों के में इंटरफेयर नहीं करेगी। तो तीनों की लेवल बराबर हो गया ना, तो कैसा लेवल है, हॉरिजॉन्टल। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बेटा हॉरिजॉन्टल। देखो ऐसा होता एक कोई ऊपर है सबसे ऊपर, जैसे हमारे हो गई आ, सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर, उसके नीचे यहाँ पर आ जाओ तो ये हाई कोर्ट्स हो गए, उसके नीचे आ जाओ तो ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो गए। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स बहुत सारे हैं, उनके ऊपर स्टेट में एक हाई स्टेट कोर्ट हो गया, सबके ऊपर एक सुप्रीम कोर्ट हो गया, तो ये वर्टिकल पावर शेयरिंग है। ठीक है, तो इस तरीके से याद रखिएगा हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, ये मॉडर्न फॉर्म है पावर शेयरिंग की, यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sri Lanka is an island nation just a few kilometres off of the southern coast of. तो श्रीलंका जो है वो तमिलनाडु के कोस्ट से, जिसको हम बेटा कोरोमंडल कोस्ट के नाम से भी जानते हैं, वहाँ से साउथ की तरफ है। तो इसका आंसर होगा ए तमिलनाडु। चलिए बच्चों, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, आपके कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं, तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को, टेंथ के बच्चों को ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट्स मिल सके। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article of Indian constitution provides special powers to a few states. इनमें से कौन सा आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जिसने पावर्स दे दी कुछ ही स्टेट्स को? तो आप लोगों ने बच्चों अभी हाल फिलहाल में सुना होगा जम्मू कश्मीर के बारे में कि जम्मू कश्मीर में 370 खत्म कर दी गई। 370 ने जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया हुआ था। बिल्कुल सेम इसी तरीके से हमारे नॉर्दर्न स्टेट्स में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में नागालैंड वगैरह हो गए, इनको भी स्पेशल पावर मिली हुई है आर्टिकल नंबर 371 के अंडर में। आगे क्वेश्चन पूछ रहा है इनमें से किसने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को ओवरसी करने का और इंप्लीमेंट करने का। तो, तो आ, मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताता हूँ, इस वाले क्वेश्चन का मैं आंसर दूँगा आप लोगों को, लेकिन आप लोगों को मुझे कमेंट में बताना है कि जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव के क्या फंक्शंस होते हैं। जिस भी बच्चे का आंसर करेक्ट होगा मैं नेक्स्ट वीडियो में आ, उसके विनर को बताऊंगा, उसको मेंशन कर दूंगा अपनी वीडियो में, और उसका एड्रेस और उसका नाम उससे लेकर उसके एड्रेस पर मैं प्रॉमिस करता हूं कि अपनी तरफ से एक sample paper मैं उसको सेंड करूंगा सोशल का।
10th class के बच्चों को, ठीक है। तो आप मेरे को कमेंट में भेजिएगा कि, अ, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी क्या फंक्शन करता है। इस क्वेश्चन का आंसर है जुडिशरी। जुडिशरी देखता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को फॉलो अप किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, इंप्लीमेंटेशन हो रहा है प्रॉपर या नहीं हो रहा। तो इसका आंसर है जुडिशरी। तो आप लोग कमेंट्स में जरूर भेजिएगा इसके आंसर, क्योंकि इससे आप ही को बेनिफिट होगा। तो जुडिशरी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। The Belgium constitution prescribe the number of Dutch and French speaking minister shall be equal in the. Dutch का जो विलियम, अ, बेल्जियम ने कॉन्स्टिट्यूशन अपनाया, उन्होंने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में 50% जो, अ, मिनिस्टर्स होंगे वो फ्रेंच स्पीकिंग होंगे, जो 50% होंगे वो डच स्पीकिंग होंगे, ताकि जो उनके बीच का कॉन्फ्लिक्ट था उसको रिजॉल्व किया जा सके। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में 50% का यानी इक्वल पार्टिसिपेशन की बात की गई संविधान में। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है in dash power sharing arrangements can take many forms. तो मैंने अभी आपको बताया था horizontal and vertical, sorry horizontal and vertical power sharing के बारे में। ये मॉडर्न फॉर्म्स जो हैं पावर शेयरिंग की उसमें यूज होता है। तो इसका आंसर होगा बच्चों मॉडर्न डेमोक्रेसीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 17। In dash the boundaries of several old states of India were change in order to create new states. 1947 में जब हम आज़ाद हुए थे तो हमारे देश में स्टेट्स में ही कई लोगों में आपस में लड़ाइयाँ थी, एथनिक ग्रुप्स में लड़ाइयाँ थी, बेसिकली लैंग्वेज के बेसिस पर। तो डिसाइड किया गया कि लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट्स को अलग-अलग बांटा जाएगा, जिसमें, अ, सबसे पहला जो स्टेट बना था 1953 में आंध्र प्रदेश नंबर 1 था। तो इसका जो ईयर है वो 1947 में ये डिसाइड किया गया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं बच्चों हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है people may have different developmental goals, what is development for one may even. देखिए, अ, जैसे अगर हम बात करते हैं लॉकडाउन की, कोविड टाइम पीरियड के लॉकडाउन की बात करते हैं, तो कोविड टाइम पीरियड में, अ, अच्छे अच्छे बच्चे चाहते थे कि एग्जाम हो, जिनका मानना था अच्छे बच्चे थे जिन्होंने पढ़ाई करी थी पूरे साल, वो चाहते थे एग्जाम हो। पेरेंट्स जिन्होंने पैसा खर्च किया था, किया था वो चाहते थे एग्जाम हो, लेकिन जो वीकर लॉट थी, जो बच्चे ऐसे थे जिन्होंने पढ़ाई नहीं करी थी, वो चाहते थे एग्जाम ना हो। तो एक के लिए जो डेवलपमेंट है दूसरे के लिए डिस्ट्रक्शन हो सकता है, समझना। जितना पास हुए पता चला आधे लटक गए होते अगले साल वाले। आप लोगों ने भी बहुत मजे लिए होंगे अपने सीनियर से, जब जिसके पता, परसेंटेज पता चले अरे ठीक है कोरोना देवता ने पास करा दिया। हाँ, तो वही वही चीज़ कि वो कोरोना देवता ने पास करा दिया, कोरोना देवता उनके लिए डेवलपमेंटल गोल थे, जबकि ऐसे बच्चे जो और अच्छा कर सकते थे उनके लिए यही चीज़ डिस्ट्रक्टिव हो गई। तो जो कोई चीज़ है किसी एक के लिए डेवलपमेंट है, हो सकता है वो दूसरे के लिए डिस्ट्रक्टिव रहे। नेक्स्ट है developmental criteria include. Developmental criteria में क्या चीज़ आती है? डेवलपमेंटल में कोई भी पॉजिटिव चेंज हो सकता है, चाहे वो हमारी इनकम का हो, हमारी बॉडी वेट का हो, हमारे वेल फर्निश्ड हाउस का हो, कुछ भी हो सकता है बेटा। ऑल ऑफ these answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टर्शरी सेक्टर का अदर नेम क्या है। ठीक है, टर्शरी सेक्टर को हम किस और नेम से जानते हैं? तो सर्विसेज आती हैं इसमें मेनली सारी की सारी, तो इसको हम सर्विस सेक्टर के नाम से जानते हैं। What are the developmental goals of landless rural labours? इनमें से लैंडलेस रूरल लेबर के लिए डेवलपमेंटल गोल क्या है? तो गाँव का वो व्यक्ति जो कि जिसके पास ज़मीन नहीं है, वो क्या चाहेगा कि उसे एक रेगुलर वर्क मिल जाए, उसे डेली काम मिल जाए करने को, और उसकी जो वेजेस हैं वो इंप्रूव हो जाए। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बोथ ए एंड बी कि more days of work and better wages. Next question पे जाते हैं। For comparison between countries dash is not such an useful measure, कि जब हम दो देशों के बीच में कंपेयर करते हैं तो इनमें से कौन सी चीज़ एक यूजफुल मेजर नहीं है? तो बच्चों टोटल इनकम कभी भी एक अच्छा मेजर नहीं होती है, क्योंकि जिस देश की पॉपुलेशन ज़्यादा है उस पर कंपेरेटिवली टोटल इनकम ज़्यादा होगी, जिस देश के पास पॉपुलेशन कम है उस देश के पास टोटल इनकम कम हो सकती है। ठीक है, माइट बी कंडीशन है, तो इसलिए टोटल इनकम एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। आप लोगों के लिए बच्चों अब एक छोटी सी टिप, बोर्ड एग्जाम जब आप दे रहे होगे तो आप ध्यान से सबसे पहले पढ़ोगे इंस्ट्रक्शंस, क्योंकि इंस्ट्रक्शंस के बेसिस पे आपको पता चलेगा आपको कितने क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और कितने की आपके पास चॉइस है। तो मैं आपके सारे क्वेश्चंस करा रहा हूँ, sample paper में मुझे कॉन्सेप्ट समझाने हैं तो मैं आपको सारे कराऊँगा, लेकिन आप जब बोर्ड्स एग्जाम फेस करने वाले होगे जो आपको 20 मिनट मिलेंगे, वहां पर आपको पहले बैठ के पढ़ना है, इंस्ट्रक्शन केयरफुली रीड करने हैं कि मुझे किस पार्ट से कितने क्वेश्चंस करने हैं और कितनों को छोड़ना है। ठीक है, वरना पता चला आप करते चले गए 24 के 24 अटेम्प्ट कराए फर्स्ट पार्ट में, और जिन 24 में से पता चला सिर्फ 20 करने थे तो चार जो आपने करे वो वेटलेस हो गए, लेकिन टाइम तो उन्होंने कंज्यूम कर लिया। इसलिए ध्यान रखिएगा इन बातों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं बच्चों। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, for in if a particular state has low infant mortality rate, what does it mean? किसी देश की इन्फेंट मॉर्टेलिटी, इन्फेंट मॉर्टेलिटी का मतलब होता है कि जो बच्चे पैदा हुए हैं उन 1000 बच्चों में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिनकी एक साल से पहले डेथ हो जाती है, इसे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कहा जाता है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट किसी स्टेट का कम है, इसका मतलब क्या है, वहां पर हेल्थ फैसिलिटीज बहुत अच्छी होंगी। तो इस अकॉर्डिंग हमारा आंसर होगा ए, है ना, it has adequate provision of basic health and educational facilities. Next question है, what are products change in the secondary sector. ठीक है, कौन से प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें किस how are sorry किस तरीके से चेंज किया जाता है। तो सेकेंडरी सेक्टर को हम इंडस्ट्रियल सेक्टर कहते हैं, जहां पे मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो आंसर हो जाएगा थ्रू मैन्युफैक्चरिंग। ठीक है, अगर आपको किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई डाउट आता है, जैसे आपको लगता है कि सर ये वाला कॉन्सेप्ट मेरे को समझ में नहीं आ पाया, ये वाले कॉन्सेप्ट में दिक्कत है, आप मेरे को कमेंट में बता सकते हो। कमेंट में आप मेरे को बोलोगे, मैं कमेंट में आप लोगों को रिप्लाई दूंगा। और जितने भी कॉन्सेप्ट जो आपको समझ में नहीं आ पा रहे आप मुझसे कमेंट में पढ़ सकते हो, मैं समझाता जाऊंगा जितना पॉसिबल हो पाएगा। Which of these emerge due to industrialization in Europe? Europe में इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से क्या इमर्ज हुआ? तो जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो जो, जो लोग इंडस्ट्रीज खोलेंगे वो हल्के हल्के अमीर हो जाएंगे, हल्के हल्के अमीर हो जाएंगे तो पावर में आ जाएंगे ना, वो बहुत हायर क्लास के हैं ना वो बहुत लोअर क्लास के हैं, तो वो बनेगी मिडिल क्लास।
नेक्स्ट है ग्रीस। ग्रीस एक पार्ट था, यहाँ पार्टी गलत लिखा हुआ है तो पार्ट था ऑटोमन एम्पायर का। कब तक? देखो ग्रीस की बात करते हैं तो ग्रीस फिफ्टीन सेंचुरी तक तो ऑटोमन एम्पायर का पार्ट था। फिर रशिया ने इस पर अटैक करा, रशिया ने इस पर अपना कब्जा बनाया और नाइनटीन सेंचुरी तक रशिया ने इसको अपने, अपने अंडर में रखा। और उसके बाद जाकर इसने ग्रीस ने नौ सालों तक लड़ाइयाँ लड़ी और उसके बाद जाकर ये इंडिपेंडेंट हो पाया, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी के बाद में। तो याद रखिएगा इसका आंसर होगा फिफ्टीन सेंचुरी तक ये ऑटोमन एम्पायर का पार्ट था। Balkans was a region of, मैं आपको बता चुका हूँ बाल्कन वो रीजन था जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट बहुत थे, क्रोएशिया हो गया है ना, तो ग्रीस हो गया, ये टर्की हो गया, ये रीजन जो आता है बाल्कन्स में आता है, कॉन्फ्लिक्ट का रीजन था, इमेंस कॉन्फ्लिक्ट का रीजन था। कल्चरल हेरिटेज थी, बिल्कुल सही बात है, इमेंस कॉन्फ्लिक्ट था, ये भी सही बात है, यूनिफॉर्म नहीं सॉरी अनयूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था, ये भी सही बात है। इसका मतलब ऑल ऑफ the above का रीजन था, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज्यादा था यहाँ पर। Which of these was a drawback of Napoleonic rule in France? Napoleonic rule के ड्रॉबैक्स क्या थे? देखो वहां पे बर्थ के आ, जो मैंने आपको बताया था कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ है सिविल कोड, जिसको नेपोलियनिक कोड के नाम से जानते हैं, जिसको 1804 में नेपोलियन बोनापार्टे ने वहां पर इंट्रोड्यूस किया था, जिसमें बर्थ के बेसिस पर जितने भी राइट्स थे, प्रिविलेजेस थे, विशेष अधिकार थे, उन खत्म कर दिया गया, है ना। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को यूनिफॉर्म कर दिया गया, गिल्ड रेस्ट्रिक्शंस खत्म कर दिए गए, और जो वो था मैदा थी उसको बैन कर दिया गया, या कॉमन मतलब उसको मीट को, ब्रेड को राशनिंग कर दी गई, उनकी वेजेस फिक्स कर दिए, प्राइस फिक्स कर दिए, ये सब कुछ तो नेपोलियनिक कोड था। लेकिन इसका घाटा क्या था? नेपोलियन डिक्टेटर बन गया और उसने डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया, तो democracy was destroyed. Next question पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how are resources classified on the basis of, on the basis of ownership. Ownership के बेसिस पर रिसोर्सेज को कैसे क्लासीफाई करते हैं? तो रिसोर्सेज का जो क्लासिफिकेशन होता है, मैंने आपको इसके बारे में पहले ही बता दिया, समझा दिया था, जिसमें मैंने वेल्स वाला क्वेश्चन समझाया था कि इंडिविजुअल हो सकते हैं, नेशनल हो सकती है, कम्युनिटी हो सकती है, इंटरनेशनल रिसोर्सेज हो सकते हैं। तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these. आप ये क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज को एक बार गो थ्रू जरूर करिएगा बोर्ड्स में जाने से पहले। यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत हैं, डेवलपमेंटल से भी, ऑनरशिप के बेसिस पर भी, या हैवी इंडस्ट्री या की इंडस्ट्रीज या कंज्यूमर इंडस्ट्रीज के बेसिस पर कि वो कौन किस तरीके का प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the oceanic resources beyond nautical miles of the exclusive economic zone belong to open ocean and no individual country can utilize these without the concurrence of international institutions. इस क्वेश्चन को समझने के लिए बच्चों जरा ध्यान से देखिएगा। मान के चलिए ये हमारे इंडिया की बाउंड्री है, इस तरीके कोस्टल हमारी बाउंड्री है ये। तो क्या होता है, देखो जरा ध्यान समझना, पहले यहाँ पे बनाई जाती है बेस लाइन, बेस लाइन जिस बेस लाइन के बेसिस पर मतलब जितने भी हमारी इसकी फ्लक्चुएशन है, जितना भी आ, इसको सीधा कर दिया गया, मतलब हमारे कोस्टल एरिया को सीधा करने के लिए बेस लाइन बनाई गई। इसी बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल्स तक की जो दूरी होती है इसको बोलते हैं हम हमारा टेरिटोरियल रीजन। ठीक है, ये हमारा टेरिटोरियल रीजन है, यहाँ तक तो हमारे परमिशन के बिना कोई नहीं आएगा। लेकिन क्वेश्चन ने पूछा है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ये होता है इसी बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक।
ठीक है, यानी 360 70 किलोमीटर समथिंग की दूरी होती है, बेस लाइन से कैलकुलेट होती है, हमेशा याद रखिएगा। तो इस रीजन में जितना भी पेट्रोल मिलेगा, जितनी भी मछलियां पकड़ी जाएंगी, वो सारा काम हमारा इंडिया करेगा। ठीक है, तो इस तरीके की ये वाला कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। और इस 200 नॉटिकल माइल के बाहर का जितना भी हो जाएगा वो बेटा ओपन सीज है, वो इंटरनेशनल अथॉरिटी के अंडर में आते हैं। वहां पर कोई भी शिप घूम सकती है, कोई भी जना कुछ भी कर सकता है, कुछ भी को कुछ भी मिला तो इंटरनेशनल एसोसिएशन के पास जाएगा, उनसे कहेगा कि हमें मिला है तो हमें हमारा हो गया, वो डिसाइड करेंगे कि किस देश का होना चाहिए, कैसे क्या। लेकिन 200 नॉटिकल माइल तक का जोन होता है वो उस देश की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है। तो अगर यहाँ पे रिसोर्सेज मिल गए सब इंडिया के होंगे, तो इसका आंसर होगा बच्चों 200। इनमें से कौन सा कंट्री है जो अपना बॉर्डर बेल्जियम के साथ शेयर नहीं करता? तो इसकी बच्चों ट्रिक याद रखिएगा, जी एफ, हाँ ये वो वाली जी एफ नहीं है जो तुम समझ रहे हो, जी एफ ने लक्स, जी एफ ने लक्स साबुन मांगा, ठीक है। तो जी एफ ने लक्स साबुन मांगा, जी से जर्मनी, एफ से फ्रांस, नी से नीदरलैंड्स और लक्स से लग्जमबर्ग, ठीक है। तो फोर कंट्रीज ऐसे हैं जिनके बॉर्डर बेल्जियम से टच करता है। जी एफ ने लक्स मांगा, हाँ जी एफ जर्मनी, फ्रांस ने लग्जमबर्ग मांगा। तो ये बेल्जियम से टच होने वाले चार कंट्रीज हैं जिनका बॉर्डर टच करता है। नीदरलैंड्स हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, फ्रांस हो गया, लेकिन इटली, इटली का बॉर्डर टच नहीं करता, इसलिए इटली इसका आंसर होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसी तरीके से मैं आपको ट्रिक समझाता रहूंगा याद करने के लिए भी। In a dash central government can not order the state government. किस लिस्ट पे सेंट्रल गवर्नमेंट या किस सिस्टम में सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को ऑर्डर नहीं दे सकती? अगर बेटा फ्यूड फेडरल सिस्टम है, फेडरल सिस्टम में स्टेट और, अ, सेंट्रल दोनों सेम लेवल पर होते हैं। स्टेट सेंटर के में इंटरफेयर नहीं करेगा, सेंटर स्टेट के में इंटरफेयर नहीं करेगा, तो दोनों के पास बराबर पावर होती है। ये कहलाता है फेडरलिज्म। तो इसका आ गया फेडरल सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the question given below there are two statements. Assertion reasoning आ गए बच्चों। बेसिकली असर्शन रीजनिंग में कई बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत होती है कि सर असर्शन रीजनिंग में किस तरीके से करें। तो असर्शन रीजनिंग की एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा कि आप एक काम करिएगा, असर्शन चेक करिए पहले सही है गलत है, रीजनिंग चेक करिए सही है गलत है, अब बीच में because चिपका दीजिए अगर दोनों सही है। Because लगाने के बाद सेंस बनता है तो इसका मतलब सही होगा। हम अपना तरीके से देखते हैं। The French speaking people accepted equal representation Brussels, बिल्कुल सही है हमारे according. Reasoning, the Dutch speaking community has, uh, accepted equal representation in the central government, तो ये भी बिल्कुल सही है। हमने अभी पढ़ा था बेल्जियम में, बेल्जियम में 50-50% रिप्रेजेंटेशन था सेंट्रल गवर्नमेंट में। अब हम बात करते हैं दोनों को जोड़ के देखते हैं। दोनों को अगर हम जोड़ें और because लगाते हैं, the French speaking people accepted equal representation in Brussels because the Dutch speaking community has accepted equal representation in the central government.
फ्रेंच वालों ने भी इसलिए मान लिया क्योंकि डच वाले ने अपना लिया था, तो बिल्कुल सही बन रही है, तो इसका आंसर बनेगा A. Both A and R true and R is the correct explanation of A. Next question है, which of these countries have holding together federation. देखो बेटा, फेडरल सिस्टम दो तरीके का होता है, एक होता है होल्ड करके रखना, होल्डिंग टुगेदर, और एक होता है बेटा कमिंग टुगेदर। दोनों को समझते हैं, ये अलग-अलग स्टेट्स हैं, ये अलग-अलग स्टेट्स आकर जुड़ गए और एक पावर बनाई, एक देश बनाया, तो ऐसे को बोलते हैं कमिंग टुगेदर। यहाँ पर हर उंगली इंपॉर्टेंट है, हर देश इंपॉर्टेंट है, सबके पास बराबर पावर होगी। जबकि एक ये, एक ये देश था, बड़ा देश था, इसने इसे जोड़ के रखा। इन्होंने कहा कि हम एक बड़ा देश हैं, हम अपने सब स्टेट्स को जोड़ के रखेंगे, होल्डिंग टुगेदर, यानी कोई स्टेट अलग होने की बात करेगा तो उससे कहेंगे स्पेशल पावर है, आज अंदर। ये कह रहा है अलग होंगे, नहीं वापस आ जा भाई, तेरे को भी समझा लेंगे, तेरे को भी समझ लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके के, आ, आ, सिस्टम को फेडरल, आ, इस तरीके के फेडरलिज्म को हम बोलते हैं बेटा होल्डिंग सिस्टम, ठीक है, होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन। ये कहाँ पर है? तो ये स्पेन, बेल्जियम, इंडिया सभी इसके एग्जाम्पल हैं, ये ऑल ऑफ these होगा। नेक्स्ट है, बेल्जियम में कितने परसेंट फ्रेंच कम्युनिटी थी? तो ये, ये चीज याद रखिएगा। देखिए बेल्जियम में, अ, 40% फ्रेंच थे, 59% डच थे और 1% जर्मन थे। ये पूरे बेल्जियम की बात थी। लेकिन ब्रसेल्स की बात करते हैं तो ब्रसेल्स में 80% फ्रेंच थे और 20% डच थे। फ्रेंच लोग 40% है, कम है संख्या में, लेकिन पावर में ज्यादा है क्योंकि रिसोर्सेज इनके पास ज्यादा है, अमीर थे। तो इसका आंसर है 40%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए मैं आपको सिर्फ आंसर बता सकता हूँ, sample paper जल्दी सॉल्व हो जाएगा, लेकिन उससे आपको सीखने को कुछ नहीं मिलेगा, मैं इसलिए आपको कॉन्सेप्ट भी सिखाता जा रहा हूँ। The second route is where a large country decides to divide its power between the constituent states and the national government. That type of federation is called. यानी एक बड़ा कंट्री, अभी बताया था, एक बड़ा कंट्री अपने स्टेट्स को जोड़ के रखेगा, उन्हें पावर देगा, तो ये क्या कहलाएगा बेटा? ये कहलाएगा होल्डिंग टुगेदर, ठीक है। अभी आपको मैंने कॉन्सेप्ट समझाया, देखो बेटा इसीलिए कॉन्सेप्ट्स के ये फायदे होते हैं, अगर आप कॉन्सेप्ट समझोगे तो क्वेश्चंस आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएँगे, इसीलिए कॉन्सेप्ट समझा करो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is a subject part of concurrent list. Concurrent list में क्या क्या चीज आती है, तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ कॉन्करेंट लिस्ट का, आसानी से याद कर लोगे क्या क्या चीज आती है, क्योंकि क्वेश्चन ज्यादातर बनता है। देखो ध्यान से रखना, एक जंगली था, उस जंगली को पढ़ाया लिखाया, पढ़ाने लिखाने के बाद, अ, उसको ट्रेड करवाया, व्यापार करवाया। जब वो व्यापार करने लगा तो उसकी शादी करा दी, और शादी कराने के बाद में क्या हुआ था, शादी कराने के बाद वो, अ, बच्चा नहीं हो पा रहा था उसको, तो हमने उसको एक बच्चा गोद दिला दिया। अब गोद दिला दिया तो उसने अपनी सारी संपत्ति अपने बच्चे को दे दी। ध्यान से रखना, जंगली यानी फॉरेस्ट, उसको हमने पढ़ाया लिखाया यानी एजुकेशन, उसके बाद उसे व्यापार कराया यानी ट्रेड, उसके बाद हमने उसकी शादी करा दी यानी मैरिज, उसके बाद उसे बच्चा गोद दिलाया तो एडप्शन, एडॉप्शन, एडॉप्शन के बाद में उसकी संपत्ति ट्रांसफर हो गई यानी सक्सेशन। ये ऐसे मैटर्स हैं जो कॉन्कुरेंट लिस्ट में आते हैं, यानी इस लिस्ट में रूल बनाने का अधिकार सेंट्रल गवर्नमेंट का भी होता है और स्टेट गवर्नमेंट का भी होता है, लेकिन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो गया तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट के डिसीजंस माने जाएँगे। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों एडॉप्शन। ठीक है, तो अब याद रखोगे ना ट्रिक से कि कौन सी चीज इसमें कॉन्कुरेंट लिस्ट में आती है, तो गलती मत कर कर आना बोर्ड्स में। नेक्स्ट है union government has exclusive power to legislate. Union government के पास एक्सेसिव पावर है, एक्सक्लूसिव पावर है किस लिस्ट के लिए? देखो यूनियन लिस्ट में यूनियन सरकार की चलेगी, स्टेट लिस्ट में स्टेट सरकार की चलेगी, कॉन्कुरेंट में दोनों की चलेगी, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट हो गया तो सेंट्रल की मानी जाएगी। लेकिन रेसिडुअरी लिस्ट, क्योंकि जब हम आजाद हुए थे तो रेसिडुअरी तो थी नहीं, बाद में इन्हें जोड़ा गया तो रेसिडुअरी को सेंट्रल गवर्नमेंट पे दिया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा रेसिडुअरी लिस्ट यानी residuary subjects. Clear? Next question पे जाते हैं। टू स्टेटमेंट्स, अब फिर से असर्शन रीजनिंग आ चुकी है बच्चों, तो असर्शन रीजनिंग को फिर से करते हैं। देखिए कितना आसान तरीके से असर्शन रीजनिंग होगी, आपको भी मजा आएगा, आप भी कहोगे कि सर हाँ अब आसान लगने लगी। देखिए जो the majoritarian measures induces the feeling of alienation among the Sinhala community, जो श्रीलंका में मेजोरिटेरियनिज्म को अपनाया गया उसने सिंहाला कम्युनिटी को एलियनाइजेशन वाली फीलिंग दे दी, बिल्कुल सही बात। जो गवर्नमेंट थी, गवर्नमेंट ने क्या करा था, गवर्नमेंट ने जॉब्स में, गवर्नमेंट ने कॉलेजेस में एडमिशन के लिए जो लोग सिंहाला बोलेंगे उन लोगों को अमंग the Sinhala community, हाँ तमिल कम्युनिटी आना चाहिए था बेटा, जो तमिल लैंग्वेज वालों के लिए ये थी एलियनाइजेशन की भी फीलिंग, क्योंकि सिंहाला बोलने वालों को तो जॉब रिजर्व्स थी, सिंहाला बोलने वालों को नौकरियाँ रिजर्व्स थी, तो जो सिंहाला थी वो मेन लैंग्वेज के रूप में सरकार ने अपना ली, जबकि तमिल बोलने वालों को लगने लगा कि अब हम इस देश का हिस्सा नहीं है, तो इसका मतलब असर्शन हो गया गलत और रीजनिंग हो गई करेक्ट। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बेटा हमारा D, assertion is wrong, reasoning is correct. Next है dash goods are used for further production, इनमें से कौन सी चीजों का फर्दर प्रोडक्शन में यूज होता है? तो बच्चों एग्जाम्पल के लिए समझते हैं, एग्जाम्पल के लिए अगर बात करते हैं, मेरे पास कपड़ा है, उस कपड़े से शर्ट बनानी है, मेरे पास दूध है, उस दूध से आइसक्रीम बनानी है, मेरे पास कोकोआ बीन्स है, उससे चॉकलेट बनानी है। तो ये जितना भी रॉ मटेरियल है, कोकोआ बीन्स, कपड़ा, दूध, ये सब कहलाता है इंटरमीडिएटरी प्रोडक्ट्स। क्यों? क्योंकि इनकी वैल्यू को अभी बढ़ाया जा सकता है। तो आंसर होगा इंटरमीडिएट गुड्स। नेक्स्ट है, अगर किसी देश की पर कैपिटा इनकम निकालनी है तो वो हम हमेशा डॉलर में निकालते हैं, मोस्ट एक्सेप्टेबल करेंसी है इसलिए डॉलर रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, since the second half of the twentieth century a number of scientist have been warning that the present type and levels of development are not, कि प्रेजेंट में जो डेवलपमेंट चल रहा है वो कैसा है, उससे फ्यूचर वाली जनरेशन को रिसोर्सेज मिलेंगे नहीं, बेचारे वो ना पानी पीने को मिलेगा ना साफ एनवायरनमेंट मिलेगा, तो यानी ये सस्टेनेबल नहीं है। सस्टेनेबल मतलब बहुत लंबे टाइम तक नहीं चलेगा, नेक्स्ट जनरेशन को नहीं मिल पाएगा। तो साइंटिस्ट ने ये वाली बात बताई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएँगे, क्वेश्चन नंबर 43।
Recent evidences suggest that the ground water is under serious threat of, कि ग्राउंड वाटर है वो किस चीज की प्रॉब्लम को झेल रहा है। तो बच्चों अगर हम बात करते हैं ग्राउंड वाटर को लेकर, तो ग्राउंड वाटर में पॉल्यूशन भी है, कंटेमिनेशन भी है, लेकिन उससे भी बड़ी दिक्कत है पानी ही खत्म हो रहा है जमीन के नीचे भाई, ओवर यूज किया जा रहा है उसका, तो थ्रेट किस चीज की है उस पर, ओवर यूज की थ्रेट है। और ऑल ऑफ these option होता तो ऑल ऑफ these भी आंसर होता, क्योंकि जमीन के नीचे का पानी गंदा भी हो रहा है, कंटेमिनेट भी है, ओवर यूज भी हो रहा है, ऑल ऑफ these answer होता है। लेकिन थ्रेट किस चीज का ग्राउंड वाटर को सबसे ज्यादा ओवर यूज का, तभी तो लेवल गिरता जा रहा है। आगे आते हैं renewable resources are, renewable resources कहते हैं जो बार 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 बन जाएंगे, अपने आप ही बन जाएंगे, तो रिप्लेनिश्ड, दोबारा से बन जाना। अब असर्शन रीजनिंग पे जाते हैं, कह रहा है primary sector is also called as agriculture and related sector. Primary sector को एग्रीकल्चर से और उससे रिलेटेड सेक्टर कहते हैं, सही स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि इस सेक्टर में नेचुरल प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, उनका इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, एक सेकंड बच्चों जरा ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन ने लैंग्वेज को चेंज करा है, products in this sector natural products are used, use नहीं होना चाहिए, प्रोड्यूस्ड होना चाहिए, इसलिए रीजनिंग गलत है। और यही छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो हमें पकड़ने की जरूरत है। हमें पता है कि प्राइमरी सेक्टर को प्राइमरी इसलिए बोलते हैं क्योंकि नेचुरल प्रोडक्ट प्रोड्यूस होता है, ना कि यूज होता है। मैं मान के चलो ट्रैक्टर का यूज कर रहा हूं खेत में, तो क्या वो, अ, प्राइमरी सेक्टर निकल आएगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर निकल आएगा? तब भी वो सब कुछ है। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर होगा assertion is correct, reasoning is wrong. Next question की तरफ चलेंगे बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सी एक्टिविटी टर्शियरी सेक्टर को बिलोंग करती है। ठीक है, टर्शियरी सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर को बिलोंग करने वाली, तो सर्विसेज ढूंढ लेते हैं। फिशिंग प्राइमरी सेक्टर में आता है, फार्मिंग प्राइमरी सेक्टर में आता है, ट्रांसपोर्टेशन एक सर्विस है जिसमें हम अपना सामान बेचने की जगह पर सर्विस प्रोवाइड करने का काम करते हैं। ठीक है, तो ट्रांसपोर्टेशन हमारा टर्शियरी सेक्टर में चला जाएगा। चलिए अब आते हैं सेक्शन सी। बच्चों देखिए यहां तक तो हो गए आपके 46 क्वेश्चन, जिसमें से आपको 24 क्वेश्चंस एक सेक्शन के थे, 22 क्वेश्चंस एक सेक्शन के थे, 24 में से 20 करने थे, 22 में से 18 करने थे। इस तरीके से आपका ये सेक्शन हो गया। सेक्शन सी जो होगा वो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन होगा। सोर्स बेस्ड क्वेश्चन में sample paper में मैं आप लोगों को sample paper में दिखा देता हूं और आप लोगों के लिए होमवर्क यही रहेगा कि आपको ये खुद से ट्राई करने होंगे। ठीक है, ध्यान से देखिएगा इसको, जिस बच्चे को नहीं समझ में आएगा आप स्क्रीनशॉट लो, स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप मुझसे पूछ सकते हो। ठीक है, इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस मैं आपको इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन समझाऊंगा, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन हैं जो चेंज होते रहेंगे, ये पता नहीं कि कौन सा सोर्स पूछ लिया जाए बोर्ड में, इसलिए मैं सोर्स बेस के लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें सारे सोर्स बेस को एक साथ क्लियर करूंगा। आते हैं सेक्शन डी की तरफ, जिसमें हमें दो क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें मैप बेस्ड क्वेश्चन होंगे बच्चों। मैप बेस में बहुत आसान होगा, पॉइंट लगा होगा, आपको पहचानने की जरूरत है। जैसे अगर हम बात करते हैं इस वाले मैप की, तो इसमें हमें बी पॉइंट दे रखा है, यहाँ पर बी पॉइंट ये रहा और ए पॉइंट ये रहा, हमें ऐसे करके दो पॉइंट्स दे रखे हैं। और हमसे पूछा गया है पहले वाले में कि ए पॉइंट है कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट है। ठीक है, कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट पूछ रहा है हमसे ए पर, तो ए की तरफ अगर हम जाते हैं तो ए कौन सा स्टेट है बेटा, जरा ध्यान से देखो, ये गुजरात।
ठीक है, तो इसका आंसर हमारा सीधा सीधा बन जाएगा गुजरात आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं कि बी मैप में पूछा है कि हिमाचल में एक डैम है, हिमाचल प्रदेश में एक डैम है बी मैप में। तो देखो बेटा ये हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश के पास में एक स्टेट लगता है जिसका नाम है पंजाब। ठीक है, तो ये देखो ये वाला स्टेट मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड रुकिए, ये वाला देखिए और मैक्सिमाइज करते हैं। ये वाला स्टेट है हिमाचल और ये वाला स्टेट है पंजाब। यहाँ पर से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सतलज नदी। इस नदी पर एक डैम है, ट्रिक से बताऊंगा आसानी से कर लोगे। पंजाब के लोग भांगड़ा करते हैं, उनका मेन डांस भांगड़ा है। तो यहाँ पर डैम है भाखड़ा नांगल, सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश में लगता है, पंजाब के बॉर्डर के पास में ही है बहुत, भाखड़ा नांगल डैम। तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा हमारा भाखड़ा नांगल डैम। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन था हमारा। इसके बाद अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं, और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल नोटि-, बेल आइकन को प्रेस कर दें तो आपको, ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में बच्चों।